आज हम बनाने जारे नारिल की चटनी इसके लिए मैंने आदा नारिल लिया है साथ में लिए हमने बुने हुए चने आप दाल भी ले सकते हैं उसे रोस्ट कर लिजेगा अध्रक का टुकड़ा इमली हरी मिर्च और कड़ी पत्ता साथ में डालेंगे दाई और स्वाद अनुसार डालेंगे नमक नमक और थोड़ा थोड़ा पाई डालकी से पीस लेंगे आप देख सकते हैं हमने चट्नी पीस लिये और इसमें हमारा एक से लेट चिमेज़ा पानी लग गया है आप चाहिए तो और पतली कर सकते हैं अब इसमें लगाएंगे हम तड़का तड़का लगाने के लिए अमने अपना तेल गरम होने लग दिया है तेल हमारा घरम यह बन और अपने तड़के को लगाएंगे तड़का आप लगा दिया है अब इसको मिक्स कर देंगे आप देख सकते हैं तड़का लगाने के बाद यह अच्छी लग रही है और अगर आपको मेरा बनाने का तरीका अच्छा लगाओ तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर क कर दीजेगा और शेयर भी कर दीजेगा और एक बर आप जरूर बना के ट्राइब कीजेगा यह चटनी खाने में बहुत ट्रेस्टी लगती है धन्यवार